हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आप लोगों को Content Drawer के बारे में बताऊंगा कि Content Drawer को किस तरीके से यूज़ करते हैं। ये बहुत ही यूज़फुल जो पैनल होता है, इसको किस तरीके से यूज़ करते हैं। जो इसका शॉर्टकट क्या होता है, कंट्रोल और स्पेस जब हम लोग एक साथ यूज़ करेंगे, कंट्रोल और स्पेस बार यूज़ करेंगे तो ये Content Drawer आ जाएगा, या तो यहाँ से हम कॉर्नर से क्लिक करके हम लोग ओपन कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे जितने हमारे सीन्स होते हैं, जो भी ऑब्जेक्ट हमें लाना होता है तो यहाँ पे हम लोग ऑर्गेनाइज करके रखते हैं। इस Content Drawer में अगर कोई भी चीज़ हमारी रहती है तो इसको हम लोग ड्रैग करके viewport पे ले जा सकते हैं। अगर यहाँ पे है, अगर viewport पे नहीं है, मान लीजिए आपने कोई ऑब्जेक्ट ले आके यहाँ पे रखा हुआ है और अभी आपको चाहिए नहीं सीन में, तो ये यहाँ पे पड़ा रहेगा, viewport में नहीं रहेगा, ठीक है, ये आउटलाइनर में नहीं जाएगा। जब यहाँ से हम लोग viewport पे ड्रैग करेंगे तब वो हमें आउटलाइनर में शो करेगा। तो यानी ये हमें कंटेंट करने के लिए यहाँ पे हमारे जितने भी ऑब्जेक्ट्स हमें कंटेंट करना होगा यहाँ पे हम लोग कंटेंट करते हैं। तो ये बहुत ही यूज़फुल जो हमारा ड्रावर होता है यहाँ पे अपने ऑब्जेक्ट्स को रखने के लिए, ठीक है दोस्तों। अब यहाँ पे देखेंगे जब इस पर राइट क्लिक करेंगे तो इसमें बहुत सारे ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं। तो इसमें वन बाय वन मैं आप लोगों को बताते चलूँगा कि किस तरीके से यूज़ करते हैं। यहाँ पे देखिए एक हमारा ऑप्शन दे रखा है न्यू फोल्डर। तो यहाँ पे जब हम क्लिक करेंगे तो ये हमारा एक फोल्डर क्रिएट कर देगा। तो मैं एक फोल्डर क्रिएट कर लेता हूँ, के अंदर मैं एक ऑब्जेक्ट इंपोर्ट कराऊंगा। तो देखिए मैं कोई एक ऑब्जेक्ट जो है इसके अंदर इंपोर्ट कर लूँगा। यहाँ पे देखेंगे मटेरियल्स और ये सब दे रखे हैं। तो यहाँ पे एक हमारा कमांड है इंपोर्ट टू गेम ऑब्जेक्ट, ठीक है। अब यहाँ पे इंपोर्ट कर लेंगे हम, तो कोई भी आप अपना कैरेक्टर या कुछ भी यहाँ पे इंपोर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे इंपोर्ट के ऑप्शंस दे रखे हैं, ठीक है। यहाँ पे लेफ्ट हैंड कॉर्नर पे देखेंगे तो ऐड दे रखा है और प्लस का यहाँ पे सिंबल बना रखा है। तो इस पे भी करेंगे तो हमारा सेम वही रिजल्ट आता है। और उसके बाद हम कोई भी ऑब्जेक्ट जब हम लोग इंपोर्ट करते हैं तो यहाँ पे ये बताता है कि किस फॉर्मेट में हम लोग ऑब्जेक्ट को इंपोर्ट करते हैं। इस डायलॉग बॉक्स के ऊपर देखिए F B X import options दे रखा है और ये बता रहा है कि हमारा किस तरीके का ये ऑब्जेक्ट है, स्टैटिक मैश है कि एनिमेटेड है। तो यहाँ पे बहुत सारे इसके ऑप्शंस दिए होते हैं। तो इसके बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो में ब्रीफ करूँगा कि इसके जो पैरामीटर्स होते हैं किस तरीके से यूज़ करते हैं। तो जो भी हम लोग ऑब्जेक्ट्स लाते हैं तो इस तरीके से डायलॉग बॉक्स खुलता है और यहाँ पे उसकी सेटिंग करके हम लोग लेके आते हैं, ठीक है। तो इन सभी पैरामीटर्स को मैं बाद में बताऊंगा। देखिए मैं सिर्फ ऑब्जेक्ट को इंपोर्ट किया तो ये देखिए मेरा ऑब्जेक्ट आ गया और यहाँ पे मैंने ग्रिड पे अपने अपने viewport पे ड्रैग किया तो ये देखिए ये जो मेरा ऑब्जेक्ट है इस तरीके से इंपोर्ट हो गया। तो ये दोस्तों बहुत ही यूज़फुल होता है Content Drawer. हम जो भी ऑब्जेक्ट्स को यहाँ पे कंटेंट करने के लिए जो भी सीन्स होते हैं सबसे पहले यहीं पे लाते हैं और यहाँ से फिर उसके बाद viewport में ले जाते हैं। इसमें बहुत से टूल्स और कमांड्स होते हैं, वो मैं आप लोगों को ब्रीफ करूँगा। और ये हमारे जो इसके मेन्यूज़ हैं इसके बारे में मैं धीरे-धीरे डिस्कस करते रहूँगा आने वाले वीडियोस में। ये देखिए ये जो हमारा ये है एक्शन है, ये इसमें बहुत सारे ऑप्शंस दे रखे हैं, viewport पे दिख रहे हैं, वो यहाँ पे इनेबल होते हैं। तो इन सभी को ऑन ऑफ करने के लिए यहाँ से हम लोग यूज़ कर सकते हैं। सो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्तों।